आप सभी को ramo का नमस्कार। algebra के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। algebra के इस लेसन में हम देखेंगे algebra के कुछ बेसिक फॉर्मूले। तो देखिए, बेसिक फॉर्मूलों के दो लेसन्स होंगे। ये आपका पहला लेसन है जिसमें आप बेसिक फॉर्मूले देखेंगे। उसके बाद एक और लेसन होगा छोटा सा जिसमें थोड़े से एडवांस फॉर्मूले देखेंगे, जिनका इस्तेमाल भी कहीं ना कहीं हम क्वेश्चंस में होता है। तो इसमें आपको फोकस करना है कि इसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करना है। They are bare minimum formulas जो आपको जानने ही जानने हैं algebra में, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। मैं आपको साथ साथ टिप्स भी देता रहूंगा कि कैसे उनको आसानी से रिकॉल कर सकते हैं, रिमेंबर रख सकते हैं कि आप भूले ना। तो देखिए, सबसे पहले कुछ फॉर्मूले जो आपके सामने लिखे हैं, इसमें कई सारे फॉर्मूले आपको आते होंगे, तो मैं इनके क्विकली रिलेशंस बताता रहूँगा और आपको ये बताता रहूँगा कि इनको कैसे ध्यान रखना है। जैसे ये पहला फॉर्मूला है, सबको पता है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो होता है a square plus b square plus two a b होता है। इसको मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए, दूसरा जो एक्सप्रेशन है जो ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, आप खुद देखो कैसे आया है। इसमें अगर मैं बी की जगह माइनस बी रखूं, ये एक रिलेशन समझा रहा हूं जो आपके बहुत काम आएगा फॉर्मूले को रिमेंबर रखने पे। बी की जगह माइनस बी अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड में रख रहा हूं तो राइट हैंड साइड में भी ऐसा ही होगा। ए प्लस बी स्क्वायर पे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, स्क्वायर है, लेकिन जहां ए और बी का प्रोडक्ट है, अगर बी माइनस बी हो रहा है तो यहां भी बी माइनस बी हो रहा है, तो a square plus b square minus two a b बना। थर्ड, ए प्लस बी का होल क्यूब अगर हमने किया तो देखो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, a cube plus b cube plus three a b into a plus b. Mostly सबको याद रहता है ये। अब माइनस में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो भाई माइनस में देखो कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। लेफ्ट हैंड साइड में बी की जगह माइनस बी रखा हमने, तो राइट हैंड साइड में जहां जहां बी है माइनस बी रख दो, तो बी क्यूब जो है वो माइनस बी क्यूब हो जाएगा, ए बी है माइनस थ्री ए बी हो जाएगा, इंटू ए माइनस बी हो जाएगा। तो अगर आप एग्जाम में कभी भी माइनस वाला फॉर्मूला भूल रहे हैं ना, तो आपको प्लस वाला अगर ध्यान है तो उसकी जगह बी की जगह माइनस बी रखोगे तो आ जाएगा। बट आपसे एक्सपेक्टेड है कि ये रिएक्शन ऑटोमेटिक हो तो बेहतर है। मैं जो आपको तरीका बता रहा हूँ कि बी की जगह माइनस बी रख के आ रहा है, ये रिलेशन आपको हेल्प आउट करेगा उस केस में जहाँ आप भूल रहे होगे। अब देखिए, इसका रिवर्स काफ़ी यूजफुल होता है। मतलब चलो फॉरवर्ड तो लोगों ने रट लिया है, लेकिन अब जो मैं आपके सामने यहाँ पर लिखने जा रहा हूँ, लिखा हुआ है आपके सामने, ये वन है, ये उसका वन का रिवर्स फॉर्मूला है। मतलब हमने क्या किया, a square plus b square, इसको मैं नंबरिंग में ऐसा कर देता हूँ, फाइव बोल देता हूँ कि सीधे a square plus b square आपको कई बार लिखना होता है, तो ये रिएक्शन स्लो नहीं होना चाहिए। ए प्लस बी का whole square minus two a b होता है। यहाँ से जब गए ऐसे, जब लेफ्ट से राइट गए थे ऐसे, तो वहाँ तीन टर्म मिले थे, तीनों में प्लस था। लेकिन जब मैं a square plus b square निकाल रहा हूँ तो वो ए प्लस बी के होल स्क्वायर से कुछ माइनस करके मिलेगा, राइट। तो ये ये कुछ मुश्किल काम नहीं है। आप खुद अगर विजुलाइज करो तो आप मुझे बताओ, one square plus one square two होता है। अगर आप वन प्लस वन जोड़ दोगे तो क्या बनेगा, टू का स्क्वायर फोर, कुछ माइनस करना पड़ेगा ना, कुछ माइनस करना पड़ेगा तो टू ए बी माइनस होता है। ये रिएक्शन ऑटोमेटिक बनाइए। साथ ही साथ a square plus b square को एक तरीके से और लिख सकते हैं। अगर मैं ए माइनस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में लिखूं तो ए माइनस बी का whole square plus two a b को जोड़ना पड़ेगा।
फिर a cube plus b cube is a plus b का whole cube minus three a b into a plus b, right. अब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, देखिए कि ये लोग यहाँ पर गलत हो जाते हैं, मतलब ये फॉरवर्ड वाला तो उनको आता है, ये वाला रिवर्स नहीं आता। अब देखो a cube plus b cube अगर आपको लिखना है तो a cube plus b cube का ये एक फॉर्म है, एक फॉर्म और आता है जब हम ए प्लस बी कॉमन लेते हैं तो निकलता है। पर अभी आपको क्या ध्यान रखना है कि जब भी आपको कभी a cube plus b cube लिखना है तो इसको हम ए प्लस बी और ए इंटू बी के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर जब हम a square plus b square लिख रहे थे तो इसको हमने ए प्लस बी और ए इंटू बी के फॉर्म में लिखा, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ भी a cube plus b cube को हम ए प्लस बी इन और ए बी के फॉर्म में लिख सकते हैं, तो वो बनता है ए प्लस बी का होल क्यूब, और चूंकि यहाँ प्लस है तो ये माइनस बनेगा three a b into a plus b. अब देखो एट ये अगर लाना है तो कुछ भी मुश्किल नहीं है, हर जगह जैसे प्लस का माइनस करो तो यहाँ पर आप प्लस बी की जगह माइनस बी रखोगे तो ये बी स्क्वायर का बी स्क्वायर ही रहेगा, प्लस बी अगर माइनस बी किया तो ये माइनस और ये प्लस हो गया। सिमिलरली यहाँ भी प्लस की जगह अगर माइनस करोगे तो ये b cube minus b cube हो जाएगा, ये ए माइनस बी का होल क्यूब बनाएगा, और अगर यहाँ यहाँ अगर माइनस है तो ए माइनस बी माइनस है, ये प्लस हो जाता है, ध्यान रखना, three a b into a minus b. मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि एग्जाम में जब भी आपको सवाल मिलेंगे, राइट, जैसे लेट से आपने निकाल लिया कि भाई ए प्लस बी आपका सेवन है और ए इंटू बी लेट से आपने निकाल लिया कि टू है, for example a plus b आपका सेवन है और ए इंटू बी टू है लेट से, और आपसे मैं बोलूँ कि आपको a cube plus b cube निकालना है तो आपको ज़्यादा समय नहीं लगना चाहिए, आपको क्विकली बोलना है कि भाई ये ए प्लस बी का होल क्यूब होगा seven cube minus three a b into a plus b बनेगा, ऐसा बनेगा। अब देखिए मैंने आपको लेट से दे दिया कि भाई ए माइनस बी मेरा कुछ भी है माइनस थ्री है, राइट, और ए इंटू बी मान लिया मेरा टू है, कुछ ऐसा दे दिया आपको, और मैंने आपसे बोला कि मुझे a cube minus b cube चाहिए, तो आपको समय नहीं लगना चाहिए कि ये आपका हो जाएगा ए माइनस बी का whole cube minus three a b into ये माइनस थ्री ए बी होगा, नहीं यहाँ माइनस है तो ये प्लस होगा। ये सब गलतियाँ एग्जाम में होती हैं तो इसके लिए थोड़ा सा तैयार रहो। तो आपको क्विकली करना क्या है कि ये ए माइनस बी का होल क्यूब है तो माइनस थ्री का होल क्यूब बनेगा, और एग्जाम में आपको बार बार फॉर्मूले लिखने नहीं है कॉपी पे, you have to apply it directly, तो दैट्स वाई एफिशिएंसी आपकी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। Three into two six, six into minus three, ये आपका हो गया minus twenty seven minus eighteen minus forty five, clear. तो just develop this kind of habit कि आप इसको क्विकली कर पाएँ, समय ज़्यादा आपका नहीं लगना चाहिए। तो ये सारे फॉर्मूले आपको कहीं ना कहीं आपका रिएक्शन ऑटोमेटिक होना चाहिए। फॉरवर्ड मैंने बोला कि बहुत लोगों की स्किल होती है, पर आपको ये रिवर्स स्किल जनरेट करनी है, then you will become much better in algebra problem solving. तो एट फार्मूलाज, इसमें से सेकंड फोर्थ जो है ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट आते हैं कि आपको ये कन्वर्जन आना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक और इंपॉर्टेंट बात है कि भाई जैसे ए प्लस बी का मान लिया होल स्क्वायर लिखना है तो चलो ठीक है लिख देंगे, ए प्लस बी का होल क्यूब लिखना है तो भी चलो आपने लिख के बता दिया, लिख देंगे। क्या बताया मैंने यहाँ पर कि a square plus A B plus B square, ऐसा होता है? नहीं, टू ए बी होता है, ठीक है। मैं इसको अलग तरीके से लिख रहा हूँ, टू ए बी बीच में लिख रहा हूँ क्योंकि इसका एक पर्पज है। इसको आप लिख सकते हो A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. तो ये ठीक है, प्लस बी और स्क्वायर और क्यूब आपने लिख दिया और मैंने इसको एक्सपैंड करके लिखा है, ठीक है, और एक पैटर्न में लिखा है ताकि मैं आपको एक पैटर्न बताऊं। अब देखिए ध्यान से, एक टर्म होता है जिसको हम बोलते हैं पास्कल्स ट्रायंगल। पास्कल्स ट्रायंगल उसका इस्तेमाल करेंगे हम, तो हम ए और बी की कोई भी पावर अगर एज्यूम करें, ए प्लस बी की power let say four five whatever I take, A plus B की पावर फाइव, और प्लस का अगर मुझे पता है तो माइनस का भी पता है, क्योंकि वो तो अपने आप सब रिप्लेस हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो इसमें आप पैटर्न ऑब्जर्व करना क्या है कि आप देखो कि जब ए प्लस बी का आपने होल स्क्वायर किया, हर एक टर्म, ये ए स्क्वायर है इसकी डिग्री टू है, यहाँ आपका टू ए बी है इसकी डिग्री ए और बी दोनों अगर वेरिएबल हैं तो इसकी डिग्री क्या है, वन और वन मिला के टू है प्रोडक्ट में, यहाँ भी डिग्री टू है। हर जगह देखो डिग्री टू है कि नहीं, यहाँ पर जब क्यूब हुआ तो सबकी डिग्री क्या है, थ्री है। बस फर्क क्या हो रहा है कि कहीं ए का क्यूब है, कहीं बी का क्यूब है, कहीं ए स्क्वायर इंटू बी है, पर ओवरऑल डिग्री थ्री है ना, टोटल पावर मिला लो अगर ए और बी का थ्री है। अब आप कहोगे इसमें सबसे बड़ा जो चीज़ मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ वो ये ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि देखो जब ए और बी मेरे पास दो थे तो हमने सारे कॉम्बिनेशन लिखे जिससे मुझे डिग्री टू मिल सकती है। ए और बी दो हैं और मुझे पावर में टू है तो टू की डिग्री चाहिए, तो एक तरीका क्या है ए इंटू ए, एक तरीका है बी इंटू बी, एक तरीका है ए इंटू बी। देखो A into A, B into B और ए इंटू बी, इसके अलावा कोई तरीका है दो डिग्री लाने का? नहीं, क्योंकि अगर आप केवल ए लोगे और स्क्वायर करोगे ले चुका हूँ, केवल बी लोगे स्क्वायर करोगे ले चुका हूँ, ए को बी से मल्टीप्लाई करके ले चुका हूँ, इसलिए इसमें कितने टर्म होंगे, केवल थ्री टर्म होंगे। पावर टू है तो तीन टर्म है। अब देखो यहाँ आपने पावर थ्री लिया तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, वन टू थ्री फोर, मतलब जितनी पावर है उससे एक ज्यादा टर्म है। वेरी सिंपल टू आइडेंटिफाई है ना, यहाँ थ्री पावर है तो फोर टर्म्स है। अब देखो यहाँ पर फोर टर्म्स कैसे हैं, आपने कहा ए को आपने तीन बार लिया क्योंकि मुझे हर टर्म में डिग्री थ्री चाहिए, ए का क्यूब, फिर ए में ए स्क्वायर किया और बी आ गया एक थ्री डिग्री, ए को एक और कम किया बी स्क्वायर आ गया, फिर से एक थ्री का डिग्री का टर्म मिला ए बी स्क्वायर, और फिर बी को तीन बार ले लिया, मिल गया। जो सारा चैलेंज है आपको पता है कि अब ये पता करने में है कि भाई ये कॉफिशिएंट है क्या। जैसे मैं आपसे अगर पूछूं कि आप बताओ ए प्लस बी की पावर फोर में जो टर्म्स आएंगे वो क्या क्या होंगे, आप कहोगे कांस्टेंट टर्म तो नहीं बता सकते अभी, लेकिन मैं जानता हूं कि डिग्री फोर के सारे टर्म्स होंगे, तो ए की पावर फोर होगा। फिर आप कहोगे अगले टर्म में एक ए कम कर दूंगा, एक बी ले आऊंगा, फिर एक ए और कम कर दूंगा और एक बी बढ़ा दूंगा ताकि डिग्री फोर रहे। एक ए आप कहोगे कि और कम करूंगा और बी की एक पावर बढ़ा दूंगा, फिर आप कहोगे बी की सारी पावर। देखो सारे टर्म मैंने लिख दिए, केवल कॉफिशिएंट नहीं जानता हूं क्या लिखूं, क्योंकि यहाँ जैसे थ्री थ्री आ गया था, यहाँ टू आ गया था, कैसे आएगा ये कैसे पता चले, यही आपको टास्क मालूम करना है। जैसे मैंने आपसे कहा कि भाई मेरे को ए प्लस बी की पावर फाइव चाहिए, तो आप कहोगे कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप कहोगे ए की पावर फाइव, फिर अगले टर्म में क्या होगा, एक पावर ये कम होगा, ए बी, सब में पहले ए बी ए बी लिख लो, और कितनी बार लिखोगे आप, ठीक है। आपको पता है कि फाइव या सिक्स टर्म्स आने वाले हैं, तो यहाँ ए की पावर फोर भी बना, ए क्यूब बी स्क्वायर बना, यहाँ पर आपका ए स्क्वायर बी क्यूब बना, फिर आपका ए बी की पावर फोर बन जाएगा, फिर आपका बी की पावर फाइव बनेगा। One two three four five six, five है तो सिक्स टर्म्स बने। तो मैं एक टर्म्स लिख सकता हूँ, अब मुझे बस फैक्टर बताना है कि भाई इसमें कॉफिशिएंट क्या क्या लगाना है। तो उसको पता करने के लिए देखिए सबसे अच्छा जो तरीका है वो है पास्कल्स ट्रायंगल। पास्कल्स ट्रायंगल अगर आप ये समझ गए तो आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। देखो पास्कल ट्रायंगल क्या है, यहाँ वन लिखा मैंने, यहाँ मैंने लिखा वन और वन, मतलब वन से थोड़ा लेफ्ट में वन और वन। अब देखो मैं क्या करने जा रहा हूँ, बहुत ध्यान समझना। मैं फिर से यहाँ वन लिखूंगा और इस वन और वन का सम मैं यहाँ लिखूंगा, जो कि मेरा क्या कहलाएगा, बहुत बहुत इत्मीनान से आपको अंडरस्टैंड करना है, राइट। इस वन और वन का सम आप यहाँ लिखो तो ये बनेगा टू, और फिर ये लास्ट में क्या होगा वन। मैंने क्या किया, आपको ध्यान से देखना कि जहां ये दो वन थे उनका सम उसके बीच में लिखा और ये दो वन तो यहाँ रहेंगे। फिर आगे देखो मैं क्या करूंगा, ये वन लिखूंगा, ये वन लिखूंगा। आप कहोगे ये टू और वन का सम थ्री यहाँ लिखो, टू और वन का सम थ्री यहाँ लिखो, मैंने लिख दिया। आप कहोगे क्या करा रहे हो, मैं कहूँगा परेशान मत हो, आप बस चलते जाओ। ये वन वन किया, ये थ्री और वन फोर का सम थ्री और फोर, थ्री और थ्री का सम सिक्स, थ्री और वन का सम क्या आया फोर। फिर आपने कहा फिर से एक वन वन लिखो, मैंने लिख दिया। फिर आप कहोगे फोर और वन सम फाइव, सिक्स और फोर का सम टेन, सिक्स और फोर का सम टेन, फोर और वन का सम फाइव लिख दिया। फिर आपने कहा फिर से वन वन लिख लो ऐसे, फाइव और वन सिक्स, ये बना फिफ्टीन, ये बना ट्वेंटी, ये बना फिफ्टीन और ये बना सिक्स। आप कहोगे क्या कर रहे हो, आप ऐसे बढ़ते जाओ। मैंने कहा कि मैं वो कॉफिशिएंट बता रहा हूँ जो आपको नहीं मालूम थे। आपने कहा कैसे कॉफिशिएंट बताया आपने, मैंने कहा देखो ये है आपका x प्लस वाई की पावर वन, या फिर बेटर मैं कहूँ ये है मेरा a प्लस बी की पावर वन, ये है मेरा a प्लस बी का होल स्क्वायर, ध्यान से देखना, ये मेरा है a प्लस बी का होल क्यूब, ये है मेरा a प्लस बी की पावर होल फोर, ये है मेरा a प्लस बी की पावर होल फाइव, ये है मेरा a प्लस बी की पावर होल सिक्स। ऐसे आप बढ़ते जाओ तो सेवन भी मिल जाएगा। तो आप कहोगे एक्चुअल में ये कॉफिशिएंट कैसे आ रहे हैं। अब मैं एक और तरीका बता रहा हूं। आप कहोगे कि चलो ये तो ऐसे ऐसे लिख के बताया, तो क्या एग्जाम में ट्रायंगल बनाएंगे? नहीं जी। देखो ध्यान से अगर आप समझोगे तो ये है इलेवन की पावर वन, ये है आपका इलेवन की पावर टू, ये है आपका इलेवन की पावर थ्री, यह है आपका इलेवन की पावर फोर, यह है आपका इलेवन की पावर फाइव, यह है आपका इलेवन की पावर सिक्स। ठीक, तो आपको मैं ये भी समझा रहा हूँ कि इलेवन की पावर्स अगर एग्जाम में कभी निकालनी हो तो भी पास, पास्कल ट्रायंगल से निकल जाएंगे। ये इलेवन की पावर वन और वन मिला लो एक रो में, देखो तो इलेवन है, इलेवन की पावर टू क्या है वन टू वन, इलेवन की पावर थ्री क्या है वन थ्री थ्री वन, इलेवन की पावर फोर क्या है one four six four one, eleven की पावर फाइव क्या है one five ten ten five one, ये क्या है आपका one six fifteen twenty fifteen six one. तो this is how, but these are the values of powers of eleven, right. तो you can easily see it कि ऐसे ये होता है। अब आप कहोगे कि ठीक है ये तो बता दिया आपने, तो ये कैसे हमें कॉफिशिएंट देंगे। अब जरा नंबर देखना, ये जो टर्म आपने देखा था ए प्लस बी की पावर फोर, ए प्लस बी की पावर फोर, इसको मैं वापस जाता हूँ, क्या आया वन फोर सिक्स फोर वन। तो यहाँ पर आप कहोगे वन, यहाँ फोर सिक्स फोर वन, ये आ गया।
ठीक है, बस ये ध्यान रखना कि मैंने ए की पावर में हाईएस्ट लिया, वहाँ से शुरू किया और इसको डिक्रीज करना शुरू किया, A cube B, A square B square. ऐसा नहीं है कि बीच में कुछ भी लिख दो, देखो इसका एक पैटर्न है लिखने का। डिग्री फोर रखनी है, बट ए क्यूब बी के बाद आप डायरेक्टली यहाँ पर ए बी क्यूब नहीं लिखोगे, हम ए को कम करते जा रहे हैं, वन कम किया बी को बढ़ाया, प्रोसेस है, तभी ये कॉफिशिएंट मैच करेंगे ना। अब ऐसे अगला है पावर फाइव लिया हमने, फाइव में क्या है one five ten ten five one, one five ten ten five one, one का मतलब मत लिखो कुछ भी। तो ये हो गया ए प्लस बी की पावर फाइव। आपने कहा कि भाई ए प्लस बी की पावर सिक्स क्या होगा, तो देखो ये होगा ए की पावर सिक्स, ए की पावर फाइव बी, ए की पावर फोर बी स्क्वायर, ए की पावर क्यूब बी क्यूब, ए की पावर टू बी की power four, A B five, A to और B to the power six, ये बने सारे टर्म्स। अब आप कॉफिशिएंट कहाँ से लाओगे, यहाँ से one six fifteen twenty fifteen six one, one six fifteen twenty fifteen six one. और सबसे अच्छी बात अगर आप ऑब्जर्व करो तो एक चीज़ और भी है, ये जो टर्म है ना ये रिपीट भी हो रहा है। कैसे, आपको पकड़ना क्या है कि देखो जब आपके number of terms two two four two six है, इवन है, तो मिडिल टर्म दो बार आया one five ten ten five one, मतलब देखो वन फाइव टेन अगर आपको पता है तो टेन फाइव वन आगे जाना है। यहाँ पर देखो जब नंबर ऑफ टर्म्स आपके ऑर्डर से सेवन टर्म्स है तो कैसे हुआ वन सिक्स फिफ्टीन ट्वेंटी, फिर देखो वही हुआ फिफ्टीन सिक्स वन, राइट। तो वेरी इंटरेस्टिंग पास्कल ट्राइंगल। और अगर आपको ये ध्यान रहेगा तो ए प्लस बी की पावर सिक्स लेट से एग्जाम में आपको लिखना है कि कौन सा एक्सप्रेशन है, तो you can actually do it, not a problem. तो स्टिल मैं आपसे ये कहूँगा कि अगर आपको पावर फोर में तो नंबर याद ही हो गया, आप कैसे बोलोगे, आप वन फोर सिक्स फोर वन याद रहेगा, one five ten ten five one भी आपको ध्यान रहेगा, you can not forget it, right, कैसे भूल जाओगे, है ना। One six fifteen twenty fifteen six one ये शायद थोड़ा भूल जाओ, बट एनीवेज जितना याद रख सकते हो रख लो। वैसे भी पता है कि ये इलेवन की पावर्स हैं, right, they are powers of eleven, तो it won't be that difficult for you to remember, है ना। जितना याद कर सकते हो कर लो, और एग्जाम में कभी भी हुआ तो फटाक से लिख दोगे आप, इतना कोई चैलेंज आपको नहीं आने वाला, राइट। तो ये हो गया पास्कल ट्रायंगल, जिसका आप ध्यान रखना, आपको बहुत मदद मिलेगी, ठीक। अब देखिए कुछ और चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखना है फैक्टराइजेशन में, जैसे A square minus B square होता है तो इसका फैक्टराइजेशन होता है A minus B into A plus B, A minus B into A plus B होता है, पता होगा आपको, नहीं पता है तो ध्यान रखिएगा, right. A cube plus B cube जो है हमने एक फॉर्मेट अभी देखा था इसका, और वो क्या था आपका, ए प्लस बी का होल क्यूब आता था minus three A B into A plus B, ये हमने एक फॉर्मेट देखा है, ये इसी फॉर्मेट में आपको पता होना चाहिए। ये दूसरा फॉर्मेट है, इसी में ए प्लस बी अगर कॉमन ले लो तो आपका ये फॉर्मेट मिलता है जो आपको डायरेक्टली ध्यान होना चाहिए कि a plus b into a square minus a b plus b square. जब यहाँ प्लस होता है तो यहाँ भी ए प्लस बी ही आता है, और ध्यान रखना इसमें एक टर्म नेगेटिव हो जाता है, वो कौन सा, ए बी वाला। A square b square positive ही रहता है, ए बी वाला टर्म नेगेटिव हो जाता है। ऐसे ही अगर मैंने यहाँ माइनस कर दिया तो ये क्या बनेगा, ए माइनस बी आएगा, ए माइनस ही रहेगा, और साथ में इसमें तीनों टर्म पॉजिटिव हो जाएंगे। तो आप कैसे ध्यान रख सकते हो कि जब भी हम ऐसा करेंगे तो इसमें negative sign right hand side में एक ही बार आएगा, प्लस वाले में ये तो प्लस होगा ही होगा, और ये नेगेटिव ए बी के साथ हो जाएगा। यहाँ आप खुद देख लो कि बी को माइनस बी रखा अगर हमने तो a cube minus b cube बना, यहाँ बी की जगह माइनस बी हो रहा है बस। तो आप जैसे भी ध्यान रखना, ये आपको फैक्टर्स भी याद होने चाहिए, कभी आप इसमें गलत ना हो। एक तरीका आपने पहले ही देख रखा है कि ये आपका ए माइनस बी का होल क्यूब होता है plus three a b into a minus b होता है। ये भी एक फॉर्मेट है जो आपको ध्यान होना चाहिए, ये भी फॉर्मेट आपको ध्यान होना चाहिए कि आप कभी एग्जाम में गलत ना हो, आप फटाक से इसको लिख पाए बिना किसी चैलेंज के, ठीक है। कमिंग टू देखो few more very very important expressions आपके सामने लिखे हुए हैं और इनको जानना ही जानना है आपको। देखिए इसमें क्या है, आ, मैं आपको एक एक करके बताऊंगा कि इसमें कुछ कंडीशन दी है स्पेशल केसेस कि अगर आपका कभी x plus one by x one के बराबर होता है, ध्यान रखिएगा, तो आपका एक्स क्यूब माइनस वन होता है। और एक बात मैं आपको यहाँ पर और ऐड करना चाहता हूँ कि अगर x plus one by x आपका वन है तो इसको आप ऐसे भी देखना शुरू करो, इक्वेशन के फॉर्मेट में यही चीज आपको ऐसे लिख के भी एग्जाम में देते हैं, जो मैं अभी भी ब्लू कलर से लिखूंगा कि ये आपको ऐसे लिख के दे देंगे x square minus x plus one equal to zero. तो आपको ये भी ध्यान रखना कि आप इसको x plus one by x के फॉर्म में भी देखो और ऐसे भी देखो, हो सकता है उसको इस फॉर्मेट में ना देखे उन्होंने ऐसे लिख दिया हो x square minus x plus one. तो जब भी आपका ऐसा होता है, इन दोनों को आपको एक साथ देखना है कि अगर x plus one by x मेरा वन के बराबर है तो या x by square minus x plus one zero के बराबर है तो एक्स क्यूब क्या होता है, माइनस वन होता है। ये स्टैंडर्ड रिजल्ट है, इसको आप ध्यान रखिएगा, आप इसमें गलत ना हो, ठीक है, राइट, क्लियर। आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आप इसमें गलत ना हो। अब देखिए सेम एक्सप्रेशन आपको ऐसे भी दे सकते हैं कि x plus one by x आपका माइनस वन है, राइट। तो ये एक्सप्रेशन आपका अगर आप लिखते हो इस फॉर्मेट में तो x plus one by x कभी भी माइनस वन होता है तो आपका एक्स क्यूब प्लस वन होता है, ध्यान रखिएगा। x plus one by one जब प्लस वन है तो एक्स क्यूब आपका माइनस वन है, और x plus one by x जब आपका माइनस वन है तो आपका एक्स क्यूब प्लस वन है। इस एक्सप्रेशन को एग्जामिनर ऐसे भी लिख के दे सकता है x square plus x plus one equal to zero, ठीक है। क्या लिखा मैंने, x square plus x plus one equal to zero. तो जब भी आपको ये कभी भी दिखे, ये कभी भी दिखे तो आपको ये दिखना चाहिए कि x plus one by x is equal to minus one है। अब देखिए यहाँ से आपको, अ, कई चीजें क्लियर होंगी, ठीक है, कि इक्वेशन फॉर्मेट में भी ये चीज दी जा सकती है। अब एक बात मैं आपको और बोलना चाहता हूँ कि इसको आप ध्यान से देखोगे, अगर x square minus x plus one को, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालना जरा, तो आपको आएगा b square minus four a c, ये आएगा b square minus four a c जो कि आपका है नेगेटिव, यानी इसके रूट्स क्या होंगे, अनरियल होंगे। तो कभी एग्जाम में इसकी कोशिश मत करना कि एक्स की रियल वैल्यू निकाल लो, नहीं मिलेगा, अनरियल रूट्स हैं जब भी x plus one by x आपका वन के बराबर है।
ठीक है, और मैं उसका कारण भी समझा दूंगा अनरियल क्यों है, ताकि आपके पास और क्लैरिटी रहे। X plus one by x अगर माइनस वन है तो आपकी सिचुएशन क्या होगी, आप कहोगे यहाँ पर भी मैं वही करूंगा, b square minus four a c यही मिलेगा मुझे, तब भी मेरा लेस देन जीरो है, मतलब यहाँ भी मुझे कोई रूट्स नहीं मिलने वाले। ठीक है, ये भी इमेजिनरी इक्वेशन है, तो इमेजिनरी इक्वेशन में आप एक्स निकालने की कोशिश मत करना, एक्स क्यूब निकल जाएगा। एक्स क्यूब आपका क्या है, x plus one by x अगर माइनस वन है तो एक्स क्यूब आपका प्लस वन है। ऐसे ही कुछ और स्टैंडर्ड केसेस हैं, ठीक है, जैसे आपका x plus one by x आपका मान लिया रूट थ्री है, x plus one by x अगर रूट थ्री है तो ये केस क्या है आपका, देखो x square minus root three x plus one equal to zero. तो उस केस में एक्स की पावर सिक्स आपका क्या होगा, माइनस वन, ये ध्यान रखिएगा। जब भी आपका x plus one by x root three के बराबर है, जो कि इस इक्वेशन में कन्वर्ट होता है, तो you have a root minus one, मतलब एक्स की पावर सिक्स माइनस वन होता है। और सेम यहाँ भी x plus one by x जब आपका माइनस रूट थ्री होगा तो भी आपका एक्स की पावर सिक्स माइनस वन ही आता है, ये ध्यान रखिएगा। मतलब ये प्लस माइनस रूट थ्री कुछ भी हो x plus one by x करके देख लेना घर पे, आपको एक्स की पावर सिक्स माइनस वन ही मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है ताकि आप गलती ना करें एग्जाम में। अब इस इक्वेशन को जरा ध्यान से देखना, इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालना तो आपको मिलेगा b square which is three minus four a c, क्या है, निगेटिव है कि नहीं है रूट, यस। ये भी देखना डी निगेटिव है तो इमेजिनरी रूट्स हैं, आप एक्स की वैल्यू खोजने की कोशिश मत करना, कुछ नहीं मिलेगा, अनरियल रूट्स हैं। पर एक्स की पावर सिक्स माइनस वन है, एक्स की पावर सिक्स माइनस वन है, यहाँ से आप हिंट भी लगा सकते हो भाई, एक्स की पावर सिक्स अगर माइनस वन है तो किसी भी नंबर का बताओ, रियल नंबर का जानते हो, कभी देखा है कि इवन पावर नेगेटिव हो? नहीं, इवन पावर नेगेटिव नहीं होती है किसी भी रियल नंबर का। ये भी बता रहा है कि भैया मैं अनरियल हूँ एक्स, ऑल्दो वो आप यहाँ नहीं पकड़ पाओगे क्योंकि यहाँ odd power, odd power negative positive दोनों हो सकती है, लेकिन इवन पावर किसी भी रियल नंबर की नेगेटिव नहीं होती है, ये ध्यान रखना आप। तो यहाँ पर ऐसा है, अगर x plus one by x आपका टू के बराबर है, जिसका मतलब है x square minus two x plus one equal to zero, ये आपको पता ही है एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर है, एक्स की वैल्यू वन आ जाएगी, तो यहाँ एक्स की वैल्यू वन ही होती है। अगर x plus one by x आपका टू के बराबर है तो एक्स की वैल्यू हमेशा वन होगी, और अगर x plus one by x आपका माइनस टू के बराबर है तो एक्स हमेशा माइनस वन होगा। अब मैं आपको एक चीज समझा देता हूँ, देखो x plus one by x ना या तो greater than or equal to two होता है, या x plus one by x आपका less than or equal to minus two होता है। माइनस टू से लेके टू तक के बीच की वैल्यू तो कभी हो ही नहीं सकती है, ध्यान रखना। कभी भी x plus one by x आपका, अगर मैं इस एक्सप्रेशन को लेट से बोल दूं p, p, तो p जो आपका है ये कभी भी माइनस टू से टू के बीच में नहीं हो सकता है, ये पॉसिबल ही नहीं है, राइट। अब मैं समझाता हूं आपको कि x plus one by x यहाँ वन दिया हुआ था, क्या किसी रियल नंबर के लिए पॉसिबल है? नहीं, ठीक, इसीलिए मैंने बोला इमेजिनरी रूट्स। अगर आपका x plus one by x root three दिया हुआ है तो रूट थ्री भी किसके बीच में है? देखो माइनस टू से टू के बीच में है, पॉसिबल ही नहीं है रियल वैल्यू के लिए। रियल वैल्यू के लिए x plus one by x या तो टू से बड़ा या बराबर होगा या टू माइनस टू से छोटा या उसके बराबर होगा। ये आपको ध्यान रखना है कि कभी गड़बड़ी ना करो आप एग्जाम में x plus one by x let से आ गया आपसे वन बाई टू, ऐसे ही बोल देना कि ये अनरियल रूट्स हैं, क्योंकि ये टू से बड़ा आए या बराबर आए या माइनस टू से छोटा आए या बराबर आए, तो ये ध्यान रखना आपको, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर देखिए कुछ और चीजें लिखी हैं, x plus one by x अगर कभी भी आपका ए है, और ये ऑटोमेटिक रिएक्शन होने चाहिए सर आपके, x plus one by x अगर कभी भी ए है तो आपका जो x square plus one by x square होता है वो ए स्क्वायर माइनस टू होता है। कोई भी इक्वेशन वेरीफाई करनी है तो वही करना है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर कर लेना, यहाँ से वेरीफाई हो जाएगा, ठीक है। ए स्क्वायर माइनस टू, और ये ऑटोमेटिक निकालो आप, आपके दिमाग में ये चीज ऑटोमेटिक आनी चाहिए कि भाई x plus one by x का वैल्यू अगर ए है तो x square plus one by x square क्या होगा, two less than a a square. अगर x minus one by x आपका ए है, x minus one by x a है, तो x square plus one by x square निकालेंगे यहाँ भी तो वो ए स्क्वायर प्लस टू हो जाएगा, let two more than a square. ऐसे ही देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि अगर आपका x plus one by x a के बराबर है और मुझे x minus one by x निकालना है, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, देखना ध्यान से। देखो यहाँ से जब हम परफेक्ट स्क्वायर निकाल रहे थे, इसका परफेक्ट स्क्वायर निकाल रहे थे, तो हमारा क्या आया, a square minus two, a square plus two, क्योंकि हम सिंगल डिग्री से डबल डिग्री में जा रहे थे तो हमें स्क्वायर मिला, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ ध्यान से देखना, x plus one by x single degree है, x की पावर वन, x की पावर वन, दोनों टर्म में देखो न्यूमरेटर में x की पावर एन, डिनोमिनेटर में x की पावर वन, यहाँ भी न्यूमरेटर में x की पावर वन, डिनोमिनेटर में x की पावर वन, राइट। तो अब यहाँ पर हमें क्या करना है, ये ए स्क्वायर माइनस फोर मिल रहा है लेकिन ये स्क्वायर रूट मिलेगा, ये ध्यान रखना। जब हम प्लस है और माइनस निकाल रहे हैं तो ए का स्क्वायर करेंगे, माइनस फोर करेंगे, स्क्वायर रूट आ जाएगा। मैं किसी का भी डेरिवेशन करके आपको नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि ये बेसिक अलजेब्राइक फार्मूले से निकल आते हैं और एग्जाम में आपको इसको डिराइव नहीं करना है, आपको डायरेक्टली यूज करना है, इसलिए डायरेक्टली इसको रट लो, जैसे भी रटना है रट लो, ठीक है, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। कि x minus one by x, अगर x plus one by x मेरा a है तो x minus one by x मेरा ए स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर रूट होगा। ऐसे ही अगर आपका x minus one by x a है, x minus one by x अगर आपका a होगा माइनस, और यहाँ आप प्लस निकालने की कोशिश करते हो तो ये root of a square plus four हो जाता है। देखो मैं आपको एक छोटा सा हिंट दूंगा जो आपको इसको याद रखने में मदद करेगा। आप मुझे एक छोटी सी बात बताओ, थोड़ी देर के लिए एज्यूम कर लो कि x आपका पॉजिटिव है। अगर x आपका पॉजिटिव है तो x पॉजिटिव है, और थोड़ी देर के लिए इमेजिन कर लो कि आ, आप ऐसा कुछ सोच रहे हो कि आपका x जो है ना लेट से वन से बड़ा है, तो अगर x वन से बड़ा है तो a आपका क्या होगा, वन से बड़ा होगा। वन से बड़ा में कुछ और जोड़ रहे हो, पॉजिटिव अगर x है तो समथिंग में कुछ जोड़ रहे हो आप, कुछ जोड़ रहे हो तो वो उससे भी बड़ा आ जाएगा, a आया। अब अगर मैं x में कुछ कम कर रहा हूं, लेट से x में कुछ कम कर रहा हूं, तो इसकी वैल्यू पहले वाले से कम आनी चाहिए कि नहीं? यस। आपको मैं ध्यान रखने के लिए क्या बोल रहा हूं भाई कि x plus one by x अगर x पॉजिटिव है तो आपको ये समझ में आ रहा है कि तब वो a आया। अगर आप x में वन बाई एक्स घटाओगे यानी कुछ कम कर रहे हो तो डेफिनेटली पहले से कम आना चाहिए, यानी a से कम आना चाहिए। अब ये तो आपको ध्यान रहेगा कि भाई या तो ए स्क्वायर माइनस फोर होगा या तो ए स्क्वायर प्लस फोर होगा, यहीं से कंफ्यूजन खत्म।
कि अगर मेरे को x plus one by x a दिया हुआ था तो x minus one by x definitely a से कम आएगा। जोड़ने पे ए आया था अभी तो कम आएगा ना, तो ए स्क्वायर माइनस फोर करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा। कम कर, करना है भैया, मुझे ए से कम लाना है, प्लस नहीं लगा सकता हूँ। और ये उल्टा हो गया कि x minus one by x अगर ए है भाई, अगर x minus one by x a है आपका, तो आप कहोगे x plus one by x definitely a से ज्यादा होगा, तो आप कहोगे यहाँ पर ए स्क्वायर प्लस फोर होना चाहिए, रूट में खत्म हो गया। और रूट क्यों लगा रहे हैं भाई, क्योंकि आपको डिग्री वही है, जैसे यहाँ x plus one by x था, x minus one by x था, कोई स्क्वायर थोड़े ना हो गया, तो आपको पावर में भी ए की पावर वन ही खोजनी है, तो जब स्क्वायर है तो स्क्वायर रूट लेना पड़ेगा हमको। कुछ इस तरीके से आप इन रिलेशंस को ध्यान रख सकते हो, जहां मैं आपकी मदद करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। अब देखो एक और relationship, x plus one by x अगर ए है तो x cube plus one by x अगर निकाल, निकालना है, आपको पता है एक क्यूब का टर्म आने वाला है, तो देखो ध्यान से इसको मैं बताता हूँ, ये भी क्यूब के फॉर्मूले से वेरीफाई हो जाएगा, बट आप इसको ऐसे समझो, x plus one by x अगर ए है तो x cube plus one by x cube a cube minus three a होगा। आप कहोगे ये कैसे, ठीक है, पहले तो ये ध्यान रखो कि ये होगा, ये आपको रटना ही पड़ेगा। अब ये मैं आपको बताता हूँ कि देखो जब यहाँ प्लस है, जब यहाँ ये प्लस है तो ये माइनस क्यों है, ये मैं समझाता हूँ आपको। आपको ये ध्यान है क्या, a cube plus b cube जब आप लिखते थे, आपको थोड़ा सा बस जैसे ध्यान आएगा आपको मैं हमेशा के लिए याद करा दूंगा इसको, कभी भूलोगे नहीं। A cube plus b cube अगर आपको ध्यान हो वो क्या होता था, ए प्लस बी का होल क्यूब होता है और माइनस थ्री ए बी होता था इंटू ए प्लस बी होता था कि नहीं, बस वही है भाई। ए प्लस बी का होल क्यूब ये हो गया, ए क्यूब आ गया और माइनस करोगे आप तो थ्री ए आ गया, माइनस करना है। यहाँ जब x minus one by x आपको दिया है, सिमिलर रिलेशनशिप याद करो, a cube minus b cube का प्लस हो जाता है, यहाँ प्लस थ्री ए आ गया। अब लेट से आपने कहा कि भाई मेरे को वेरीफाई कराओ, ऐसे हम नहीं मानने वाले आपकी बात, कैसे कैसे कर दिया। मैं कहूंगा ये आपको पता है क्या कि x plus one by x अगर वन के बराबर होता है, राइट, या रूट थ्री के बराबर होता है लेट से, तो आपने ये पढ़ रखा है ना कि एक्स क्यूब आपका माइनस वन होता है, एक्स की पावर सिक्स आपका माइनस वन होता है। आप कहोगे हाँ ये पढ़ रखा है, मैं कहूँगा वेरीफाई कर लूंगा, डाल दो यहाँ पर रूट थ्री। अगर आप रूट थ्री यहाँ डालोगे ना तो राइट साइड में आपको पता है क्या आना चाहिए, ये एक्स की पावर सिक्स बनाएगा कि नहीं बनाएगा आपका, x cube plus one by x cube अगर आप देखते हो तो ये क्या बनाएगा आपका, मैं यही तो ट्राई करना चाह रहा हूँ कि अगर मेरा x cube plus one by x cube zero हो जाए, जीरो हो जाए तो एक्स की पावर सिक्स माइनस वन हो जाएगा, ये मुझे मालूम है। अब मुझे आप बताओ कि x cube plus one by x cube zero कब होगा, राइट, क्योंकि ये ये रिलेशन आना चाहिए। अगर ये वैल्यू आपकी x cube plus one by x zero होगी तभी एक्स की पावर सिक्स माइनस वन आएगा। मैं सिंपल सा कह रहा हूँ कि मैंने यहाँ मान लिया कि भाई ये रूट थ्री है, तो अगर x plus one by x root three है, राइट, यानी ए की वैल्यू रूट थ्री है, तो देखो क्या ये जीरो है, आपको तुरंत मिलेगा कि हाँ भाई ये three root three minus three root three बनेगा। आप गलती से भी यहाँ प्लस लगा दोगे ना, आपको समझ में आ जाएगा कि ये गलत हो गया। तो जो नोन वैल्यू है उनको यूज करो ना, जो नोन वैल्यू है उसको यूज करो, आप कभी गलत हो ही नहीं पाओगे। सेम यहाँ देखो x minus one by x अगर ए दिया हुआ है तो फिर तो कुछ दिक्कत ही नहीं है, माइनस का प्लस कर दिया आपने, यहाँ प्लस हो जाएगा, right, x cube minus one by x cube आ गया, क्लियर।
ऐसे ही आपको ध्यान रखना है कि भाई अगर x plus one by x आपको a दिया हुआ है तो x square minus one by x square क्या होगा। ये बेसिक नहीं है, ये नहीं भी ध्यान रहेगा फॉर्मूला चलेगा। ये देखो कैसे लिखा है मैंने, ये x square minus one by x square क्या है, x plus one by x into x minus one by x, तो उन दोनों का मल्टीप्लीकेशन हो गया। आपको ये रटा रटा नहीं भी है तो चलेगा, लिख लेंगे ना एग्जाम में भाई। X plus one by x पता है तो x square x minus one by x क्या होता है मालूम है, दोनों का प्रोडक्ट निकाल दोगे तो ये आ जाएगा। ऐसे ही अगर x minus one by x आपको पता है तो आपको x square minus one by x square निकाल लोगे, x minus one by x into x plus one by x क्या होगा, root a square plus four, लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर देखिए ये एक रूल आपके सामने है कि अगर x plus one by x आपका ए के बराबर है तो x की power four plus one by x की पावर फोर क्या होगा, सिंपल। देखो ये मैंने कैसे लिखा है, ये मैंने ऐसे लिखा है x square plus one by x का होल स्क्वायर, इसका होल स्क्वायर करेंगे माइनस टू अल्टीमेटली मुझे करना है। देखो मैंने अगर मेरे को ये निकालना है तो मुझे ये करना है, और ये कैसे आएगा, ये आएगा आपका सिंपल सी बात है, x square plus one by x square अगर यहाँ से निकालना है तो वो होगा ए स्क्वायर माइनस टू, उसका होल स्क्वायर माइनस टू करोगे तो आंसर आ जाएगा। तो आपको अगर हायर पावर में भी जाना है तो हम आराम से जा सकते हैं। जैसे यहाँ पर x minus one by x मालूम था मुझे, x की power four plus one by x की पावर फोर निकालना है, तो ये हम निकाल लेंगे x square plus one by x का स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस टू, ठीक है। तो देखिए ये कुछ बेसिक फॉर्मूले थे algebra के जो अभी मैंने आपको दिए हैं, जो आपको ध्यान रखने हैं। एक लेसन और आएगा फॉर्मूले का जिसमें थोड़े से एडवांस फॉर्मूले होंगे जो आपको जानने हैं। उसके बाद हम algebra के क्वेश्चंस करेंगे और ये सारी चीजें इतनी बार अप्लाई होंगी। और सबसे बड़ी बात क्या है कि जब मैं सवाल करूंगा तो मैं थोड़े अनकन्वेंशनल बातें भी करूंगा, तो ये फार्मूले आप अगर अलग से नहीं भी रटोगे तो भी आप भूल नहीं पाओगे। मैं बार बार ये कहता हूं कि इनको ध्यान रखना है, अगर ये ध्यान है तो फायदा होगा, you need to remember it. पर क्वेश्चन के थ्रू भी ये बार बार रिवाइज होंगे, तो रिवाइज होंगे तो आप भूलोगे नहीं, लेकिन इनको रट लो आप, कोशिश करो कि इनके रिएक्शंस ऑटोमेटिक हो तो बहुत बेहतर है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको लेसन पसंद आया होगा। Thank you, have a great time.